हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका इस beauty tips in Hindi channel पर। चेहरा हो बेहद खूबसूरत और बेदाग, लेकिन गर्दन पर कालापन छाया हो तो ऐसी सुंदरता का कोई महत्व नहीं रह जाता। जिनकी गर्दन पर कालापन होता है वो अक्सर यही सोचते हैं कि आखिर गर्दन और गले का कालापन कैसे दूर करें। कुछ लोग गर्दन का कालापन दूर करने के लिए तरह तरह की क्रीम का इस्तेमाल करते हैं, तो कुछ लोग घरेलू उपचार अपनाकर इस कालेपन को दूर करने की कोशिश करते हैं। अगर आप भी गर्दन के कालेपन को लेकर परेशान हैं तो यह लेख आपके लिए है। इस लेख में हम आपको गर्दन और गले के कालेपन से छुटकारा पाने के घरेलू उपचार बताएंगे। गर्दन काली रहने का सबसे पहला कारण होता है साफ सफाई की कमी। जब गर्दन को अच्छी तरह साफ नहीं किया जाता तो गर्दन का रंग काला पड़ने लगता है। गर्दन काली होने के अन्य कारण भी हो सकते हैं जो इस प्रकार हैं: ज्यादा देर तक धूप में रहने से, वातावरण प्रदूषित होने से, मोटापे या मधुमेह से। एलोवेरा जेल पौधे से एलोवेरा को थोड़ा काटकर उसमें से जेल निकाल लें। अब इस जेल को अपनी गर्दन पर लगाकर कुछ देर मालिश करें। करीब दस मिनट बाद पानी से गर्दन को धो लें। ऐसा कब कब करें। गर्दन का कालापन जल्दी दूर करने के लिए इस प्रक्रिया को रोजाना दोहराएं। यह कैसे काम करता है? एलोवेरा में एलोसिन होता है जो त्वचा पर पिगमेंटेशन उत्पन्न करने वाले एंजाइम की सक्रियता को कम करता है, जिससे त्वचा का कालापन दूर होता है। इसके अलावा एलोवेरा में जरूरी फैटी एसिड, विटामिन और खनिज होते हैं जो त्वचा को हाइड्रेट रखने में मदद करते हैं। दो सेब का सिरका सामग्री: दो चम्मच सेब का सिरका, चार चम्मच पानी, थोड़ी सी रुई। क्या करें? पानी में सेब का सिरका मिला लें और रुई की मदद से इसे अपनी गर्दन पर लगाएं। दस मिनट तक इसे लगा छोड़ दें और फिर पानी से धो लें। ऐसा कब कब करें। आप एक दिन छोड़कर अपनी गर्दन पर इसे लगा सकते हैं। यह कैसे काम करता है? सेब का सिरका त्वचा के पी एच स्तर को संतुलित बनाकर प्राकृतिक निखार देता है। इसके अलावा यह त्वचा की मृत कोशिकाओं को हटाता है। यही मृत कोशिकाएं त्वचा के कालेपन की जिम्मेदार होती हैं। इस सिरके में मेलिक एसिड पाया जाता है जिससे त्वचा एक्सफोलिएट मृत त्वचा का हटना होती है। सावधानी: सेब का सिरका त्वचा को थोड़ा रूखा बना सकता है, इसलिए इसे लगाने के बाद अपनी त्वचा पर मॉइस्चराइजर लगाना न भूलें। तीन बादाम का तेल सामग्री: बादाम के तेल की कुछ बूंदें, एक से दो बूंदा टी ट्री ऑयल। क्या करें? गर्दन को साबुन और पानी से अच्छी तरह धोकर सूखने दें। अब बादाम के तेल या नारियल के तेल से अपनी गर्दन की मालिश करें। आप चाहें तो इसमें टी ट्री ऑयल भी मिला सकती हैं। इस तेल से दस से पंद्रह मिनट तक सर्कुलर मोशन में मालिश करें। इसके बाद गुनगुने पानी से त्वचा साफ कर लें। आप तेल साफ करने के लिए रुई का इस्तेमाल कर सकती हैं। ऐसा कब कब करें। आप इस प्रक्रिया को रोजाना दोहराएं। यह कैसे काम करता है? बादाम के तेल में विटामिन ई होता है जो त्वचा को मुलायम कर इसे जमा बनाए रखता है। इसके अलावा इसमें कुछ ब्लीचिंग गुण भी होते हैं जो त्वचा के रंग को निखारता है। वहीं टी ट्री ऑयल रक्त संचार को सुधारता है और अगर त्वचा पर किसी तरह का निशान है तो उन्हें भी कम करने में मदद करता है। चार बेकिंग सोडा सामग्री: दो तीन चम्मच बेकिंग सोडा, पानी। क्या करें? बेकिंग सोडा में पानी मिलाकर एक पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को अपनी गर्दन पर लगाएं और सूखने के लिए छोड़ दें। पेस्ट के सूखने के बाद हाथों पर पानी लगाएं और धीरे धीरे स्क्रब करना शुरू करें और फिर पानी से गर्दन को साफ कर लें।
गर्दन सूखने के बाद मॉइस्चराइजर लगा लें। ऐसा कब कब करें? आप एक या दो सप्ताह तक रोजाना इस प्रक्रिया को दोहराएं। कुछ ही दिनों में आपको परिणाम दिखने लगेगा। यह कैसे काम करता है? यह स्क्रब आपकी त्वचा से मृत कोशिकाएं हटाने में मदद करता है। इसके अलावा बेकिंग सोडा त्वचा को पोषण देकर सर्कुलेशन बढ़ाता है। जैतून का तेल और नींबू का रस। सामग्री: नींबू का रस, जैतून का तेल। क्या करें? नींबू के रस और जैतून के तेल को बराबर मात्रा में मिला लें। इसे रात को सोने से पहले अपनी गर्दन पर लगाएं। ऐसा कब कब करें? आप एक महीने तक रोजाना इस मिश्रण को गर्दन पर लगाएं। यह कैसे काम करता है? नींबू के रस में प्राकृतिक ब्लीच के गुण होते हैं। यह आपका रंग साफ करने में मदद करता है और रोम छिद्रों को भी छोटा करता है। वहीं जैतून का तेल त्वचा को हाइड्रेट कर मुलायम बनाता है। छह आलू का रस। सामग्री: एक छोटा आलू। क्या करें? आलू को घिस लें और इसका रस निकाल लें। इस रस को गर्दन पर लगाएं और दस से पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें। अब गुनगुने पानी से गर्दन को धो लें। ऐसा कब कब करें? ऐसा रोजाना दिन में एक दो बार करें। यह कैसे काम करता है? आलू के रस में ब्लीचिंग गुण होते हैं जो त्वचा में निखार लाने का काम करते हैं। नियमित रूप से यह उपचार करके त्वचा का कालापन दूर होने लगता।